Hi, this is Poonam Sharma and welcome to Sadbhavna news. Indore जिला कलेक्टर का कल का आदेश पढ़कर ऐसा लगता है कि सरकार स्वयं के राजस्व के खातिर नियमों को शिथिलता दे सकती है। अब जिला पंजीयक दफ्तर खुले रहेंगे से तात्पर्य जिला पंजीयक के अधीन उप पंजीयक दफ्तर आते हैं, तो क्या उपपंजीयक दफ्तर भी खुले रहेंगे? अगर हाँ, तो सरकार की नियत साफ तौर से समझी जा सकती है। कोरोना संक्रमित व्यक्ति जहां ज्यादा भयावह रूप दे सकता है वो खुला रहे। अभी ढक्कन वाले कुएं पर दो उप पंजीयक संक्रमित होकर उपचाररत हैं। एम. ओ.जी. लाइन दफ्तर में एक उप पंजीयक भी संक्रमित हो उपचाररत हैं। इनके पहले भी कुछ चपेट में आए, कुछ वकील भी और सेवा प्रदाता भी, कुछ तो काल कल्वित हो गए। सवाल यह है कि अभी जीवन बचाना महत्वपूर्ण है या राजस्व? उप पंजीयक दफ्तर खुलना मतलब रजिस्ट्री होना, मतलब सरकारी दफ्तर के जरिए आवाजाही से कोरोना फैलाएंगे। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मीडिया पैनलिस्ट एडवोकेट पी कुमार द्विवेदी ने आरोप लगाया है कि मध्य प्रदेश की शिवराज सिंह सरकार के लिए जनता राजस्व देने के खातिर है, राजस्व के लिए जनता, जनता खातिर राजस्व, वाक्य तिलांजलि पा चुका। शराब दुकानों को छूट, अब ये आखिरकार सरकार और अधिकारी बता चुके सरकार की मंशा, आम आदमी मौलिक अधिकारों से भले वंचित रहे। मन भी शांति व धार्मिक आस्था के स्थल के बंद होने, नवीन साल के आगमन, नवरात्रि, बैसाखी, बाबा अंबेडकर जयंती आदि न मनाए, पर सरकारी राजस्व देने जरूर आए।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.